बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल. तो आज का हमारा मेन्यू है मटर के चावल। कुछ लोग जो हैं वो इसे मटर का पुलाव भी कहते हैं। तो चलिए जल्दी से अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपके लिए मटर के चावल की रेसिपी लेके आई हूँ। उसके लिए मैंने क्या किया है, मैं तकरीबन डेढ़ किलो के करीब चावल बनाने लगी हूँ आज। तो मैंने दो कप मटर ले लिए हैं। ये मैंने प्याज ली थी, दो अदद दरमियानी प्याज है, इसको मैंने इस तरीके से बारीक काट लिया है। दो अदद टमाटर लिए थे, उसको भी मैंने स्लाइस कर लिया है। अदरक लहसुन का पेस्ट एक एक टेबल स्पून। इसके अंदर मैं डालूँगी कुटी हुई काली मिर्च, तकरीबन वन एंड हाफ़ टी स्पून। नमक मैं डालूँगी इसके अंदर टू टीस्पून। ये मैंने चिकन स्टॉक ले ली है क्यूब्स में, तीन क्यूब्स में इसके अंदर डालूँगी। साबुत गरम मसाला, इसके अंदर मैंने लिया है दालचीनी के तीन स्टिक्स, साबुत काली मिर्च पाँच से छः अदद और लौंग पाँच अदद। तो चलिए जल्दी से अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। फ्लेम ऑन कर लेते हैं। एक पैन में मैं ऑयल डालूँगी। ऑयल लिया है मैंने तकरीबन वन फोर्थ कप। ऑयल थोड़ा गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर मैं डालूँगी प्याज जो मैंने ली थी, दो अदद प्याज स्लाइस में कटी हुई, साबुत गरम मसाला। इसके अंदर मैं दो तेज़पात भी डाल रही हूँ, आपकी मर्ज़ी है आप डालें या ना डालें। तेज़पत्ता, प्याज को हल्का सा गोल्डन कर लेंगे। लाइट गोल्डन करेंगे प्याज को, ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, नहीं तो चावलों पे इसका कलर जो है वो इतना अच्छा नहीं आएगा, चावल भी काले काले से हो जाएंगे। प्याज जो है वो अपना कलर चेंज कर रही है। अब मैं इसके अंदर साबुत ज़ीरा डालूंगी, वन एंड हाफ टी स्पून। ये एडिशनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो ना डालिए। वैसे ज़ीरे से बहुत ही अच्छा सा टेस्ट बनता है, ज़ीरे के भी बहुत से फ़ायदे हैं। प्याज लाइट गोल्डन हो गई है। अब मैं इसके अंदर टमाटर, अदरक लहसुन, कुटी हुई काली मिर्च, ये सब चीज़ें डालूंगी।
अब मैं इसके अंदर टमाटर डाल रही हूँ। अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट, नमक, कुटी हुई काली मिर्च, चिकन स्टॉक और थोड़ा सा पानी ताकि टमाटर गल जाएं। अब मैं इसको तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए पका लूँगी कवर करके, ताकि टमाटर जो हैं वो थोड़े नरम हो जाएं। फिर हम इसके अंदर मटर शामिल करेंगे और उसको गला लेंगे अच्छी तरह। ये देखिए टमाटर जो हैं वो तकरीबन गल चुके हैं। अब मैं इसके अंदर मटर डालूँगी। आप चाहते हैं अगर मटर आपको ज़्यादा नहीं पसंद है तो आप मटर जो है वो कम भी कर सकते हैं, तकरीबन डेढ़ प्याली के करीब आप डाल दीजिए। डेढ़ किलो चावल तकरीबन ये होंगे, सॉरी डेढ़ किलो चावल नहीं, एक किलो चावल मैं पका रही हूँ, यानी तकरीबन तीन साढ़े तीन कप के करीब चावल होंगे। उसके हिसाब से मैंने दो कप जो है वो इसमें मटर डाले हैं। आपकी मर्ज़ी है, अगर आपको मटर ज़्यादा नहीं पसंद है तो आप कम भी कर सकते हैं। अब मैं इसके अंदर थोड़ा पानी डालूंगी ताकि मटर गल जाएं। फ्लेम थोड़ा स्लो कर लीजिए। मटर जो है वो तकरीबन गल चुके हैं। अब मैं इसके अंदर पानी शामिल करूंगी। साढ़े तीन कप मैंने चावल लिए थे तो उसके हिसाब से मैं पानी डालूंगी इसमें। चार।
पाँच कप मैंने इसके अंदर पानी डाल दिया है। साढ़े तीन कप चावल थे। इसको थोड़ा बॉईल आ जाए तो इसके अंदर चावल डालेंगे। चावल मैंने तकरीबन दो से ढाई घंटा पहले भिगो दिए थे। ये साबुत हरी मिर्चें ली हैं मैंने दो से तीन अदद। ये भी मैं इसके अंदर डालूँगी। नमक आप इस वक्त इसमें टेस्ट कर लीजिएगा। नमक आपको कम लगे तो नमक जो है वो और ऐड कर दीजिए। पानी जो है वो बॉईल हो चुका है। अब मैं इसके अंदर चावल डालूँगी। अब इसको तकरीबन पाँच से छः मिनट तक आप ऐसी कवर खोल के पकाइए और इसके बाद हम इसको फ्लेम स्लो करके इसको कवर कर देंगे ताकि चावल जो है वो गल जाएँ। ये देखिए चावल जो है वो बॉईल हो रहे हैं। इस वक्त आप इसका नमक टेस्ट कर सकते हैं। नमक बिल्कुल परफेक्ट है। थोड़ा सा पानी खुश्क हो जाएगा तो इसको कवर करके हम पकाएँगे। पानी जो है वो तकरीबन खुश्क हो रहा है। फ्लेम आप इसका थोड़ा स्लो कर दीजिए। थोड़ा पानी और खुश्क हो जाए, फिर इसको हम दम पे रख देंगे तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए और उसके बाद जो है वो चावल जो है वो रेडी हो जाएँगे। पानी जो है वो खुश्क हो चुका है। अब मैं इसको कवर करके तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए पका दूँगी।
फ्लेम आप स्लो कर दीजिए ताकि चावल जो है वो दम पे आ जाएं अच्छी तरह। अब आपने 15 से 20 मिनट तक इसका कवर जो है वो खोल के नहीं देखना। जब 15-20 मिनट गुजर जाएंगे फिर हम इसको खोल के देखेंगे। चावल जो है मज़ेदार से हमारे मटर के चावल या मटर का पुलाव जो है वो रेडी हो जाएगा। ये देखिए चावल जो है वो दम पे आ चुके हैं, बहुत ही ज़बरदस्त से चावल रेडी हैं। ये देखिए एक एक दाना चावल का बिल्कुल अलग है। चलिए इसको डिश आउट करके आपको दिखाते हैं। ये देखिए मैंने इसको डिश आउट कर लिया है। ज़बरदस्त से हमारा मटर पुलाव रेडी है। आई होप आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में हमारी वीडियोस को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। इंशाअल्लाह ताला कुछ नया लेके फिर हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।